हाय दोस्तों, आज हम जानेंगे खोज और आविष्कार में अंतर क्या होता है, डिफरेंसेस, ठीक है, कि डिफरेंसेस क्या है, अंतर क्या है। खोज और आविष्कार, खोज और आविष्कार, ठीक है। खोज और आविष्कार में अंतर क्या है? आपके मन में कभी कभी ये प्रश्न आया होगा कि खोज और आविष्कार में अंतर क्या है। अंतर है कि दोनों एक ही है। मैं बताता हूँ आज कि दोनों में अंतर है। खोज का मतलब होता है कि मान लीजिए ऐसी कोई वस्तु जो पृथ्वी पे मौजूद है, ठीक है, ऐसी कोई वस्तु या चीज़ जो पृथ्वी पर मौजूद है, यानी है पृथ्वी पर, वह उपलब्ध है, लेकिन उसको आज किसी न किसी साइंटिस्ट के द्वारा खोजा जाता है, तो वह उसे हम खोज कहते हैं, ठीक है। उसे जिस रूप में हम पाते हैं उसे हम खोज कहते हैं, ठीक है। कोई वस्तु पृथ्वी पर मौजूद है, हम खोजें, उसे मैं जिस वस्तु में जिस रूप में पाऊँगा वह उसको हम खोज कहेंगे, ठीक है। ये खोज हो गया। और आविष्कार का मतलब होता है वह वस्तु जो पृथ्वी पर मौजूद है, यानी पृथ्वी पर है, लेकिन उसमें कुछ जो है आ, कुछ परिवर्तन करके, यानी कुछ ना कुछ बदलाव करके लोगों के सामने प्रस्तुत करते हैं, तो मेरा आविष्कार होता है, ठीक है। आविष्कार यानी उस कोई वस्तु जो पृथ्वी पर मौजूद है लेकिन किसी के माध्यम से उसके अंदर परिवर्तन किया जाता है, यानी कुछ ना कुछ बदलाव करते हैं, नया चीज़ उसमें एडजस्ट करते हैं, तो मेरा वह आविष्कार होता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जय हिंद।